बिहार में आखिरकार बीजेपी और जेडियू की राहें अब अलग-अलग हो चुकी है नितिश कुमार अब महागटबंदन के साथ हाथ मिला चुके हैं और इस मामली पर बाचित कने कले इस पक्त मारे साथ बिहार से भारती जनता पार्टी के सांसाथ अजय निशाद जी हैं अजय जी क्या इस बात की उमीद थी कि नितिश जी इस तरीके से जटका दे जाएंगे यह ऐसी तो उमीद नहीं थी और कोई कारण भी नहीं था भारती जनता पार्टी मानने मुखमंती का हमेशा सम्मान करती रही है कम सीट आने के बाद भी जैसा कि हमारे गिरिमंती जी घ आने वाला समय में भारती जनता पार्टी को थ्वासा और महिनत करने की जुरत परेगी और जो आने वाला चुनाव जो है लोग सभा का उसमें हम लोग और महिनत करेंगे और कोसिस करेंगे कि 40-40 सीट पे हम लोग दर्ज करें और जो गठवंदन तोरे हैं इसका भी मुतोर जवाब जो है बिहार की जनता देगी उनको अजय जी मैं एक सवाल आप से जरूर जाना चाहूंगा यह बात अपने बिल्कुल सही कहा कि 20 के विधान सभा चुनाव में कम सीटे जेडी को आई फिर भी आपने नितिश कुमार को मुख्यमंतरी के रूप में स्विकार किया ल इस तरह का ब्यान देना इनको उचीत नहीं है ऐसा ब्यान उनको नहीं देना चाहिए भारतिय जनता पार्टी कभी किसी को कमजोर करने की काम नहीं करती है हमारे पास 20 साल फोजे हैं कार्च करता का बिस्प के सबसे बड़ी पार्टी है हम हर छेत में उनसे आगे हैं तो हम क्यों कमजोर काम करने का काम करें यह तो तैय हो गया कि महागट बंदन के साथ एक बार फिर 160 विधायकों के समर्थन का दावा करने के सरकार बनेगी बीजेपी का अगला कदम क्या होगा भारतिय जनता पार्टी फिर जनता के बीच में जाएगी हम लोग जनता के बीच में जाकर काम करेंगे अभी तो सबसे बड़ा चुनाओं हम लोग का लोग सबाका है दूजार चोवीस में पहले हम लोग उस पर बीजय पाथी पर्चम ला राएंगे बीजय का मानिय प्रधान मंतिजी को फिर तीसी बार सत्ता में बैठाएंगे फिर विधान सबा में दो-दो हाथ कर लेंगे कह के तरफ से वाइस प्रेजिएंट का केंडिरेट उन्हें बनाया जा सकता उपराष्ट पती पर कवमिद्वार इसके लिए पहले उन्हों नहीं इंतजार किया यह से इस बारे में हमको ज्यादा जनकारी नहीं है चुकि इस तरह का जो भी चाहे परदानमंति का हो चाहे इशाद और इनका साफ तोर से कहना है कि अब इससे आगे कि जो रानिती है उस पे काम करना है और 2024 का लोगसभा चुनाव नस्दीक है और अब पाटी पूरी ताकत के साथ उस चुनाव में जीतेगी उस चुनाव के लिए तैयारी करेगी और निश्य दूरूप से उसमें ब